हेलो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम है सौरभ शर्मा, स्वागत करता हूं आप सभी का। तो जितने भी 24 अगस्त को पेपर हुए हैं DFCCIL के, उन सबका पेपर एनालिसिस हम करने वाले हैं, स्पेशली रीजनिंग का। इस सेशन में हम रीजनिंग को देखेंगे। चलिए, तो पहला है गाइस, समझिए थोड़ा स्पीड से करेंगे। आ, इंडिया, दिल्ली, असम और गुवाहाटी, है ना। जो आपका गुवाहाटी है, आपको पता है, ये जो अगर गुवाहाटी है, गुवाहाटी जो है गाइस, ये असम के अंदर ही आता है ना। असम के अंदर एक सिटी है, असम एक स्टेट है ना, राज्य है, उसके अंदर गुवाहाटी होता है। दिल्ली अलग है, आपको पता ही है, दिल्ली अलग है। और ये सब के सब किसके आते हैं, महान भारत के अंदर आते हैं ना, इंडिया के अंदर आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका वेन डायग्राम बनेगा, इंडिया, इंडिया के अंदर होगा असम और दिल्ली, और असम के अंदर गुवाहाटी, सी आंसर होगा, ठीक है, डन है। चलिए, असम के अंदर गुवाहाटी, दिल्ली अलग, और ये इंडिया के अंदर, राइट। देखो, ग्रह है सूर्य और चंद्रमा। ग्रह जैसे कि आपको पता है मरकरी है, वीनस है, है ना, हमारी अर्थ भी एक ग्रह ही है, ठीक है ना, प्लेनेट बोलते हैं इनको, ये प्लेनेट हो गए गाइस, ठीक है। सन अलग चीज हो गई, ये सन हो गया, और मून अलग चीज हो जाएगी, ठीक है ना। मून एक अलग चीज है, मून सैटेलाइट होती है आपकी, मून जो है एक सैटेलाइट है, किसका, अर्थ का ही सैटेलाइट है। सन स्टार है, ये प्लेनेट है, तीनों में कोई संबंध नहीं है, अलग अलग चीजें हैं। टू आंसर आ जाएगा, ठीक है, टू आंसर होगा। चलिए, ये कह रहा है कि ये बताइए, अगर 25 अक्टूबर को थर्सडे है तो कितने मंडे होंगे उस महीने के अंदर। आ जाइए, आज अगर 25 अक्टूबर है, देखो 25 अक्टूबर को अगर क्या है गाइस, थर्सडे है, क्या है, थर्सडे है, ठीक है ना, थर्सडे है, तो आप बताओ थर्सडे है ना, तो देखो 26 को फ्राइडे, 27 को थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, 28 को संडे, और 29 को क्या आ जाएगा गाइस, मंडे आ जाएगा, है ना। उनतीस को मंडे, आज अब समझना, उनतीस को मंडे तो 7 दिन पहले 22 को मंडे, 7 दिन पहले 15 को मंडे, 7 दिन पहले 8 को मंडे, समझो 7 दिन पहले 1 को मंडे, तो इन त, इन दिन को मंडे होगा, तो 1 2 3 4 5, 5 मंडे आ जाएंगे। कितने मंडे आ जाएंगे इस महीने के अंदर, 5 मंडे आपके आ जाएंगे। कितने मंडे आ जाएंगे गाइस, 5 मंडे आपके आ जाएंगे। कोई दिक्कत वाली बात, कोई परेशानी? कितने मंडे आ गए गाइस, 5 मंडे आपके आ जाएंगे इस वाले क्वेश्चन के अंदर। चलिए 5 मंडे आ गए इस महीने के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, बनाइए, who is sitting between Anurag और अमित के बीच में कौन होगा। चलिए जल्दी से बताइए। देखिए मेरी बात सुनिएगा जरा ध्यान से, आ, <clears throat> क्वेश्चन को पढ़ लीजिए। 6 लोग हैं पहली बात, और नॉर्थ की तरफ मतलब ऊपर की तरफ मुंह कर रखा है, 1 2 3 4 5, और ये छठवां इंसान यहाँ पे बना देते हैं, ठीक है, 6 लोग हैं। सबसे पहले देखिए एक बार पढ़ लिए, नाइदर अक्षय नॉर अमित सिटिंग सबसे काम की चीज ये वाली लाइन, आर्यन जो है सेकंड बैठा है फ्रॉम द राइट कॉर्नर। देखो भाई अगर छह लोग नॉर्थ की तरफ मुंह करके बैठे हैं, ये राइट हो जाएगा और इधर आपका लेफ्ट हो जाएगा, ठीक है ना, इधर राइट इधर लेफ्ट। आप समझना, ये कह रहा है सबसे पहली बात, Aryan is sitting second to the right corner. यहां पर आर्यन बैठा है, ये उसने बता दिया, राइट से सेकंड कॉर्नर पर आर्यन बैठा है। राइट से सेकंड नंबर पर कौन बैठा है आपका? आर्यन बैठा है गाइस। कौन बैठा है? आर्यन बैठा है, ठीक है। चलिए आ जाइए, अब आ जाओ। अब ये कह रहा है कि अक्षय और अमित तो बैठे नहीं है कॉर्नर पर, ठीक है, कॉर्नर पर नहीं बैठ सकते अक्षय और अमित। चलिए, Akshay is sitting between Anurag and Ashish, Amit is sitting second to the left of Anurag. अब देखो अक्षय नहीं बैठ सकता, अमित नहीं बैठ सकता, भाई अमित उधर तो बैठ ही नहीं सकता, अमित इधर तो बैठ ही नहीं सकता क्योंकि कॉर्नर पर नहीं बैठ सकते अमित और अनु-, अनुभव, तो अमित यहां नहीं बैठ सकता, पर अमित यहां बैठ सकता है, यहां बैठ सकता है, यहां बैठ सकता है, ठीक है। आ, एक केस लेके चल लेते हैं, सबसे पहले अमित को यहां बिठा लेते हैं क्योंकि अमित यहां पर और अनुराग यहां पर, ठीक है ना। देखो अमित यहां नहीं बैठ सकता है तो अमित यहां बैठ सकता है, यहां बैठ सकता है, यहां बैठ सकता है। क्यों? क्योंकि भाई वो अनुराग से ना सेकंड लेफ्ट पर बैठा है, अनुराग से सेकंड लेफ्ट पर, अनुराग से सेकंड लेफ्ट पर बैठ सकता है, तो अमित यहां भी नहीं बैठ सकता, यहां भी नहीं बैठ सकता, तो अमित यहां बैठ सकता है, यहां बैठ सकता है, यहां भी बैठ सकता है, ठीक है। ऐसा भी, अब देखो सुनो मेरी बात, अब यहां तो ऑलरेडी आर्यन बैठा है, तो यहां तो, तो यहां तो आर्यन अनुराग बैठ नहीं सकता है, तो अगर अनुराग यहां बैठेगा तो अमित यहां पे बैठेगा, तो एक केस ये आएगा जिसमें अमित यहां पर बैठा होगा, अनुराग यहां पे बैठा होगा, दो ही केस पॉसिबल है, ठीक है, और कहीं नहीं बैठ सकता। अमित यहां भी नहीं बैठ सकता, अमित यहां नहीं बैठ सकता, अमित यहां भी नहीं बैठ सकता, तो अनुराग को यहां बिठा देते हैं, अमित को यहां पे, या फिर अनुराग यहां पर, अमित यहां पर। आगे आ जाओ, ये कह रहा है आर्यन इस, ये वाला क्वेश्चन हो गया, ये हो गया। अब आ जाओ, only Akshay sitting in between Anubhav और आशीष। अनुभव और आशीष के बीच में कौन बैठा है? अक्षय बैठा है। अनुभव और आशीष के बीच में कौन बैठा? अक्षय। और अनुभव कॉर्नर पे नहीं बैठ सकता, अनुभव कॉर्नर, अक्षय कॉर्नर पर नहीं बैठ सकता, ठीक है ना, ठीक है ना। अक्षय सिटिंग बिटवीन, अक्षय बैठा है, समझना, अक्षय जो है बैठा है किस किस के बीच में बैठा है? अनुभव और आशीष के बीच में बैठा है, अनुभव और आशीष के बीच में। तो यहाँ पे या तो अनुभव बैठा होगा भाई, यहाँ पे या तो अनुभव बैठा होगा, अनुभव, और यहाँ पर आशीष बैठा होगा, यहाँ पर आशीष बैठा होगा, समझ रहे हो मेरी बात, ठीक है ना। या फिर क्या होगा सर, ऐसा भी तो हो सकता है कि यहाँ पर आशीष बैठा हो और यहाँ पर अनुभव बैठा हो, ये भी हो सकता है सर, दो केस पॉसिबल है। चलिए, अक्षय सेटिंग बैठा अनुभव और आशीष के बीच में, पर आशीष इधर हो सकता है, अनुभव इधर, या फिर आशीष इधर अनुभव इधर। चलिए, सुनो, अब ये कह रहा है अनुराग और अमित के बीच में कौन बैठा है। देखो इतना तो कंफर्म है, हमें बाहर में जाए हमें फर्क नहीं पड़ता, अनुराग और अमित के बीच में तो भैया आर्यन बैठा है, इतना कंफर्म है, आर्यन उत्तर हो जाएगा। हमें इसी से मतलब है, हमें मतलब ही नहीं आगे। हमारा उत्तर आ गया गाइस, हमारा उत्तर आर्यन आ गया है ना। हमें मतलब ही नहीं है क्या बनेगा क्या नहीं बनेगा, हमें बस इतने से मतलब है कि अनुराग और अमित के बीच में, हाँ, और इतना हमें कंफर्म है कि अनुराग और अमित यहीं पे बैठेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आर्यन आंसर आ गया, ठीक है ना, आर्यन आंसर आ गया। अनुराग और अमित के बीच में तो भैया आर्यन बैठेगा, आर्यन आंसर आ रहा है, ठीक है ना। यहाँ पर या तो ये इधर बैठ जाए, ये इधर बैठ जाए, इससे फर्क ही नहीं पड़ता, हमें तो अनुराग और अमित के बीच में बताना है, आर्यन इसका आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए इसे। चलिए भैया अगला क्वेश्चन बताइए। ये कह रहा है पांच प्रोफेसर हैं ए बी, पांच professor A B C D E are sitting in a row, पांच professor A B C D E are sitting in a row facing the north. Row में बैठे हैं भाई, रो में बैठे हैं, नॉर्थ की तरफ मुंह कर रखा है, पांच लोग हैं, एक दो तीन चार और पांच, पांच लोग हैं। राइट साइड इधर हो जाएगी, ठीक है, सीधा हाथ और उल्टा हाथ इधर हो जाएगा लेफ्ट। चलो ये कह रहा है A is second to the left of D, ये हमारे काम की लाइन नहीं है अभी शुरू में। Only two professor are sitting between C and D, ये भी हमारे काम की लाइन नहीं है। No professor is sitting to the right of E, ये हमारे काम की लाइन है। कोई भी प्रोफेसर ई के राइट में नहीं बैठा, मतलब खुद ई यहाँ पे बैठा हुआ है, तभी तो इसके राइट में कोई नहीं बैठ सकता। ठीक है सर, इतना समझ आ गया। A is second to the left of D, D के सेकंड लेफ्ट पर ए बैठा है, या तो डी यहाँ पर बैठा होगा तो सेकंड पहला लेफ्ट ए यहाँ पर बैठ जाएगा, या फिर डी इधर बैठा होगा सेकंड लेफ्ट पर ए इधर बैठ जाएगा, ठीक है ना। डी सेकंड लेफ्ट पर ए, डी सेकंड लेफ्ट पर ए, तो दो केस में से एक होगा, चेक करेंगे आगे चल के। ये कह रहा है only two professor are sitting between C और ई, सी और ई के बीच में दो लोग बैठे हैं भाई, ई यहाँ पर बैठा है, सी और ई के बीच में दो लोग बैठे हैं। अगर अब देखो ई यहाँ पर है, फिक्स है, एक लोग दो लोग, तो सी को यहाँ पे बैठना पड़ेगा, तो ये केस तो हो गया गलत। अगर आप है ना, ये केस तो गलत हो गया, ई तो यहीं बैठेगा, सी और ई के बीच में दो लोग बैठेंगे, तो यहाँ पर सी को बिठाना पड़ेगा दो लोग, अब ए बी यहाँ पर बैठ जाएगा, तो ये वाली ठीक है, ये वाली पॉसिबिलिटी बिल्कुल करेक्ट है। ये कह रहा है डी के लेफ्ट में कितने लोग होंगे, डी के लेफ्ट में दो लोग होंगे, डी के लेफ्ट में कितने लोग हैं, दो लोग बैठे हैं डी के लेफ्ट में, भैया डी के लेफ्ट में दो लोग आ जाएंगे, डी के लेफ्ट में दो लोग। चलिए चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बनाइए, चलिए फटाफट से आ जाइए। ये कह रहा है कि अमित ने कहा कि उनके पिता की मां की इकलौती बहू, अमित ने कहा उनके पिता, अमित के पिता, पिता की मां, मम्मी, अमित की मम्मी की बहू, इकलौती बहू, मम्मी की बहू कौन होगी, अमित की बीवी की बेटी, अमित की बेटी के पिता, समझो एक बार सुनना, अमित ने कहा उनके पिता, अमित के पापा, अच्छा पिता की माँ, माफ कीजिएगा इस, ठीक है ना, मैं थोड़ा गलती है हो गई, चलिए अमित के पिता दादी होगी, है ना, पिता की माँ अमित के, सॉरी है ना, अमित के पिता की माँ क्या हो जाएगी, अमित की दादी, दादी की इकलौती बहू, दादी की बहू कौन होगी, मम्मी, ये अमित की मम्मी होगी, मम्मी की बेटी अमित की बहन के पापा, अमित के पापा, तो अमित के पापा ने उसको उपहार दिया, ठीक है ना, अमित का पापा आ जाएगा, ठीक है ना। चलिए समझ रहे हो ना, देखो अमित ने कहा उसके पापा, अमित का पापा की माँ, पापा की माँ मतलब अमित की दादी की बहू, दादी की बहू मम्मी हो जाएगी, अमित की मम्मी है ना, मम्मी की बेटी अमित की बहन के पापा, मतलब अमित के पापा ने उसको उपहार दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, अगला क्वेश्चन आ जाइए। मोहन छह किलोमीटर साउथ में चला, ठीक है, takes a turn to the right, फिर देखो कोई अंदर साउथ में जा रहा है, वो सीधे हाथ में मुड़ा मतलब इधर मुड़ गया, ठीक है ना। Takes a right turn after driving distance three kilometre, he takes a right, फिर राइट में मुड़ के तीन किलोमीटर और चला। In which direction is he, देखो ये स्टार्टिंग पॉइंट था, यहां से स्टार्ट किया, पहले छह चला, छह किलोमीटर साउथ में, चार डायरेक्शन आपकी होती है, इधर ईस्ट होता है, वेस्ट होता है, ऊपर नॉर्थ और नीचे साउथ होता है। तो पहले छह किलोमीटर साउथ में चला, उल्टे हाथ में मुड़ के तीन किलोमीटर चला गई, है ना, सॉरी माफ कीजिए सीधे हाथ पर, कोई बंदा नीचे चल रहा है, देखो कोई बंदा नीचे चल रहा है तो उसका सीधा हाथ इधर होगा, उल्टा हाथ इधर, वो सीधे हाथ में मुड़ के तीन किलोमीटर चला, फिर सीधे हाथ में मुड़ के तीन किलोमीटर चला। तो अब ये कह रहा है स्टार्टिंग से अब किस डायरेक्शन में होगा, तो ये डायरेक्शन होगी, ये वाली डायरेक्शन, ये होती है साउथ वेस्ट। क्या आंसर आ गया, साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट हो जाएगी, है ना, ये डायरेक्शन बनेगी, ये वाली, ये वाली डायरेक्शन, ये होगी साउथ वेस्ट। चलिए इस पे आ जाओ। देखो सात छिंग बयालीस होते हैं, पांच चौक बीस होते हैं, मतलब एक कम, सात से एक कम क्या होता है छह, सात छिंग बयालीस, पांच चौक बीस, तो ग्यारह की गुना एक कम से कर दोगे एक सौ दस आ जाएगा, ग्यारह गुना में दस, एक सौ दस आ जाएगा, ठीक है ना। सात छिंग बयालीस, पांच चौक बीस, ग्यारह गुना दस से करोगे एक सौ दस आ जाएगा। चलो सुनो भाई, ये वाला क्वेश्चन बहुत प्यारा क्वेश्चन है। देखो तिहत्तर का संबंध एक सौ दस से है, ठीक है ना, तिहत्तर का संबंध एक सौ दस से है गाइस। तो देखो सात और तीन को ऐड करो, सात और तीन को ऐड करोगे तो दस बन जाएगा, दस की ग्यारह से गुना कर दोगे तो एक सौ दस आ जाएगा, दस की ग्यारह से गुना कर दोगे तो क्या आ जाएगा, एक सौ दस आ जाएगा, ठीक है ना। सात और तीन दस, दस की ग्यारह से गुना, नौ और पांच को ऐड कर दोगे चौदह आ जाएगा, नौ और पांच को, और चौदह की ग्यारह से गुना कर दोगे ग्यारह यूनिट डिजिट में चार आ जाएगा। समझ रहे हो भाई, इनको ऐड करके डिजिट्स को ग्यारह से गुना किए तो यहाँ पर भी डिजिट्स नौ और पाँच चौदह, चौदह की ग्यारह, तो यूनिट डिजिट देख लो ना, चार एकम चार, तो एक सौ चौवन उत्तर आ जाएगा। डन है जी, ये भी क्लियर हुआ। चलो ये बताइए, <clears throat> कुणाल जो है 20 मीटर साउथ में चला पहले, है ना। कुणाल जो है गाइस 20 मीटर साउथ में, देखो कुणाल जो है 20 मीटर साउथ में चला, टर्न्स लेफ्ट उल्टे हाथ में मुड़ा एंड वॉक्स 30 मीटर चला, टर्न्स लेफ्ट फिर उल्टे हाथ में मुड़ा और 35 मीटर चला, है ना, 35 मीटर चला guys. Then he turns right and walks, walks 15 metre, है ना, फिर राइट हैंड पे मुड़ के 15 मीटर और चला, then again turns right and walks, फिर 15 मीटर और चला। भाई यहाँ पे आ गया। आप समझ रहे हैं मेरी बात, मेरी बात सुनना जरा भाई। ये 20 है और ये टोटल यहाँ से लेके यहाँ तक 35 है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये 15 होगी, इसका मतलब ये बिल्कुल इधर आ गया है, ठीक है ना। तो ये स्टार्टिंग पॉइंट था उसका और यहाँ पर पहुंच गया फाइनली। तो पूछ क्या रहा है, वो पूछ रहा है ये बताओ कि how far is Kunal from starting point, starting point से कुणाल कितना दूर है, स्टार्टिंग पॉइंट से कुणाल कितना दूर है। 30 तो ये पैंत, ये 30 है और ये 15 है, ये 15 है गाइस, ठीक है ना, ये 15 है, तो 45 आंसर आएगा, 45 आंसर आएगा, ठीक है ना। 35 तो ये है ना, कंफ्यूज मत हो जाना, ये 35 नहीं है, ये 15 है, जो ऊपर 15 है तो ये भी 15 है। सर ये 35 क्या था, ये 35 ये थी पूरी, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक थी 35। ये आपकी कितनी है, 30 है और ये 15 है, 30 और 15 45 आंसर, 45 आंसर आ गया, ठीक है। चलो <clears throat> देखो, देखो लंग्स को क्या लिखा जा रहा है, L U N G S, उसको क्या लिखा जा रहा है, O X Q J V, L बारह पर, यू इक्कीस पर, एन चौदह, जी सात, एस उन्नीस, ओ पंद्रह, एक्स चौबीस, क्यू सत्रह, जे दस, वी बाईस। क्या हो रहा है, बारह और तीन पंद्रह, इक्कीस और तीन चौबीस, चौदह और तीन सत्रह, सत्रह सात और तीन दस, प्लस थ्री हो रहा है। क्या हो रहा है, प्लस थ्री हो रहा है, ठीक है ना। चलिए, ई होता पांचवे पर, एल होता बारह पर, ओ होता है पंद्रह पर, पांच और तीन होता है आठ, सभी में आठ आए, आठ, आठवें नंबर पर होता है एच। भाई पांच में तीन ऐड करोगे आठ, आठवें नंबर पर होता है एच, तो ये तो गलत हो गया ऑप्शन। एल होता बारहवें नंबर, बारह और तीन होता पंद्रह, पंद्रहवें नंबर पर आपका होता ओ, एच ओ आ गया। तीसरे पर है ओ, ओ होता पंद्रह, पंद्रह में तीन ऐड करोगे अठारह, अठारहवें नंबर पर आपका आर होता है। ऑप्शन नंबर ए क्लियर हो गया। Option number A, option number क्या आ गया गाइस, ए आ गया। ऑप्शन नंबर क्या आ गया, ए आ गया, ठीक है। ऑप्शन नंबर क्या आ गया गाइस, ए आंसर आ गया। चलें आगे, okay let's move to the next question guys. Eager को ये लिखा जा रहा है, गर्ल्स को ये लिखा जा रहा है, तो इश्यू को क्या लिखेंगे ये हमको बताना है, राइट। देखो ईगर को गाइस, ई ए को क्या कर दिया गया, ए ई कर दिया गया, ठीक है ना। ई आर को क्या कर दिया गया, आर ई कर दिया गया। सेम आई एस को आप क्या कर दोगे, एस आई कर दोगे। समझ रहे हो ना मेरी बात भाई। ई ए को क्या करा है, ए ई कर दिया ना उल्टा, और ई आर को आर ई कर दिया, तो आप आई एस को एस आई कर दोगे, ऑप्शन नंबर सी आंसर आ जाएगा, खत्म। राइट है भाई, राइट है। चलो जी चलो अगला। <clears throat> ये कह रहा है आरव जो है एट्थ है from the top and thirty ninth from the bottom, ठीक है ना। आरव जो है टॉप से आठवें नंबर पर है ना, टॉप से जो है एट्थ नंबर पर है, ठीक है, और थर्टी नाइन्थ है फ्रॉम द बॉटम। भाई हमें टोटल स्टूडेंट्स बताने, राइट, हमें क्या निकालना, टोटल स्टूडेंट्स निकालने। तो टोटल स्टूडेंट्स कैसे काउंट करोगे आप? टोटल स्टूडेंट्स अगर काउंट करना है, किसी भी बंदे की पोजीशन टॉप से पता हो बॉटम से पता हो, क्या किया करो, दोनों को ऐड करके एक घटा दिया करो, ठीक है। दोनों को ऐड करो, एट और नाइन, थर्टी नाइन्थ को ऐड करो, कितना आ गया फोर्टी सेवन, और एक घटा दो फोर्टी सिक्स आपका आंसर आ जाएगा। The correct answer will be forty six. क्या आंसर आ जाएगा? फोर्टी सिक्स आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा इस फोर्टी सिक्स आंसर आ जाएगा। Am I very clear to all of you? The correct answer will be forty six, right, forty six will be the answer. चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं, फटाफट से बताइए, बताओ भाई अगला question. There are seven friend A B C D E F and G, each are of different age, है ना, समझो अलग अलग एज के। Is elder than only two friend. देखो सात लोग हैं, सात लोग हैं, एक दो तीन चार पांच छह सात। जो आपका ई है वो केवल दो अन्य मित्रों से बड़ा है, तो ई केवल दो लोगों से बड़ा है, ई केवल दो लोगों से बड़ा है, दो लोगों से बड़ा ई हो गया। एफ जो है वो ई से छोटा है, एफ जो है ई से तो छोटा है लेकिन जी से बड़ा है, एफ जो है ई से छोटा जी से बड़ा। बी सी से बड़ा है लेकिन ए से छोटा है। डी जो है ई से बड़ा है, डी जो है ई से बड़ा है लेकिन सी से छोटा है, सी से छोटा है, डी ई से बड़ा सी से छोटा। बी सी से बड़ा, बी जो है, बी जो सी से बड़ा है लेकिन ए से छोटा है, ए से छोटा है, ठीक है, ये बन गया। क्लियर है भाई, कोई डाउट? भाई ये कह रहा है ई केवल दो मित्रों से बड़ा है, तो ई केवल दो लोगों से बड़ा हो गया। अब ये कह रहा है एफ जो है वो ई से छोटा है जी से बड़ा है, ठीक है। आगे देखो, आगे कहा है उसने कि जो डी है वो ई से बड़ा है सी से छोटा है, राइट। आगे क्या बोला कि जो बी है वो सी से बड़ा है ए से छोटा है, बस बना दिया हमने पूरा। तो आपका पूछ रहा who, who is the second eldest among all the friends, सभी मित्रों में दूसरा सबसे बड़ा मित्र कौन होगा? दूसरा सबसे बड़ा मित्र हो जाएगा आपका answer B. So option number C is correct, right, option number C is correct हो जाएगा। The correct answer will be option number C, that is B, right है गाइस। तो ऑप्शन नंबर बी आंसर आ जाएगा, सी आंसर आ जाएगा। चलिए गाइस अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, In the following question from the given alternative word, select the word which cannot be formed using the letters of the given word Australia, right? बताइए भाई, चलिए आपको बताना है <clears throat> ऑस्ट्रेलिया से किसको नहीं बनाया जा सकता। टी आर, ये रहा T R, I A B है, आई ए बी है सर, और एल बी ये बन सकता है। A T L A S ये भी बन सकता है। Strain S T R A I N किधर है, है ना, एन नहीं है इसके अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर एन मौजूद नहीं है, इसलिए option number C will be the perfect choice, है ना, सी आंसर आ जाएगा। चलो सी आंसर आ जाएगा, ये आ जाओ बताओ। ये कह रहे हैं डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अरेंज कर दीजिएगा इसे, है ना, डिक्शनरी के अकॉर्डिंग। देखो सभी में in I N C O M, I N C O M, I N C O, I N C O, I N C O, C O के बाद क्या है एम पी, सी ओ के बाद एम पी है यहाँ भी, यहाँ पर एन जी है, और यहाँ पर, अ, सी ओ के बाद क्या है एन एस है गाइस। पहले एम आएगा या पहले एन आएगा, आप सभी को पता है एम जो है वो थर्टींथ प्लेस पे होता है और एन जो है वो फोर्टींथ प्लेस पर होता है। तो पहले आपका एम आएगा बाद में एन आएगा। तो सब क्लियर है ना, यस और नो गाइस। जी जो है वो सातवें नंबर पर होता है, एस उन्नीसवें नंबर पर होता है, राइट। तो सबसे पहले तो हमें पता तीन आएगा, एन सॉरी तीसरे नंबर पर एन जी आएगा, चौथे नंबर पर एन एस आएगा। पहले एम वाले आएंगे बाद में आएंगे, ये तीसरे पर आएगा चौथे पर आएगा। तो तीन चार इसी से पता चल गया, तीसरे नंबर पर तीन, चौथे नंबर पर चार, सबसे लास्ट में एन एस आएगा। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन गाइस, इस पे आ जाओ। एल ओ जी समझना, एल होता है बारह पर, ओ पंद्रह पर, जी सातवें पर, है ना। चलिए एफ होता है छठवें पर, एल बारह, एच आठ पर, जेड छब्बीस, आई नौ, आई नौ, टी बीस, एफ छह, जे दस। इसी से अंदाजा लगा लो, है ना, इसी सीरीज से अंदाजा लगा लीजिए आप। बारह में से छह घटाया छह आएगा, छह में से छह घटाएगा छब्बीस, मतलब माइनस छह हो रहा है। छब्बीस में से छह घटाया बीस आ गया। पंद्रह में से तीन घटाया बारह, बारह में से तीन घटाया नौ, नौ में से तीन घटाया छह आ गया, तो फिर हो रहा माइनस तीन। तो आगे देखो एन जो होता है ना, एन, एन होता है चौदह नंबर पर, सी तीसरे पर और के होता है ग्यारह पर। छह घटाओ, चौदह में से छह घटाओगे एच आएगा सभी में, ठीक है ना, आठ आ जाएगा, आठवें नंबर पर होता है एच। फिर तीन घटाना जेड आ जाएगा, एच जेड आ जाएगा, ये गलत और ये गलत। सात, सात में से एक ऐड किया आठ, आठ के बाद नौ, नौ के बाद दस, दस के बाद ग्यारह, ग्यारहवें नंबर पर आपका होता के, ग्यारह, ग्यारह के बाद के ग्यारहवें पर होता है, ग्यारह के बाद बारहवें नंबर पर आपका एल होता है। सी आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर सी आंसर आ जाएगा। Everyone is it clear? The correct answer will be option number C. Option number जो सी है that will be the perfect choice, C answer हो जाएगा, राइट। अगले क्वेश्चन पर मूव करते हैं इसी के साथ, आ जाओ।
<clears throat> देखो सभी बच्चे बोर्ड पर ध्यान देंगे, ए पहले पर, बी दूसरे पर, सी तीसरे पर, ई पांच पर, जे दस और एन चौदह, आई नौ, आर अठारह और वाई पच्चीस पर। यहीं से अंदाजा लगाएंगे भाई, पहले चार, एक में चार ऐड किया पांच, पांच में चार ऐड किया नौ, नौ में चार ऐड करोगे तेरह, तेरहवें नंबर पर आएगा एम। बी दूसरे पर, दो में आठ ऐड किया दस, दस और आठ अठारह, अठारह और आठ छब्बीस, छब्बीसवें नंबर पर होता है जेड। सी तीसरे पर है ना, सी तीसरे पर, समझ आ रहा है, एम जेड आएगा गाइस, ये तो गलत हो गया। सी तीसरे पर, एन दसवें पर, सात ऐड हुआ, ठीक है ना, सात, समझना, सी तीसरे पर है, एन चौदह पर, एन चौदह पर है गाइस, है ना, ग्यारह ऐड हुआ है, तीन में ग्यारह ऐड करोगे तो चौदह आएगा, चौदह में ग्यारह ऐड कर दिया तो पच्चीस, पच्चीस में ग्यारह ऐड करना है भाई अब हमें, तो क्या आ जाएगा, देखो पच्चीस में एक ऐड कर दोगे तो छब्बीस आ जाएगा, दस और रह जाएगा, तो दसवें नंबर पर आपका होता है जे, तो आपका आंसर आ जाएगा M Z J, M Z J guys, clear है, सिंपल है, M Z J will be the right answer. Next question पर चलिए, एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, ये क्वेश्चन ये आप ट्राई कीजिएगा, ठीक है ना, ये आप ट्राई कीजिएगा गाइस, ठीक है। चलिए, तो ऑलमोस्ट आपने देखा इसी तरह के क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, कैलेंडर से एक क्वेश्चन आ रखा है, सीरीज से क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। आ, <clears throat> चलिए, बाकी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है S A U R A V S H A R M A T E S T B double O K guys, है ना, इस टेलीग्राम चैनल, सौरभ मेरा नाम है, S A U R A V Sharma Testbook without any space, ठीक है, सर्च कीजिए without any space Saurabh Sharma Testbook, यहां पर मैं आपको पीडीएफ डाल दूंगा, इस जो जो पीडीएफ है पूरे पेपर की, ठीक है। चलिए, so thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कीजिए AE JE Testbook को, इसके अलावा वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है। Thank you so much, bye bye, take care everyone.